नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine spiritual, आपके साथ मैं हूँ रीना। व्यक्ति की सेहत उसकी सबसे बड़ी संपत्ति होती है। कहते हैं कि सभी सुख होने के बावजूद अगर सेहत ही सही नहीं हो तो वो सारे सुख भी बेकार हैं। इसीलिए व्यक्ति को अपनी सेहत पर खास ध्यान देना चाहिए। स्वास्थ्य बिगड़ने के पीछे कई कारण होते हैं, इसमें एक कारण vastu दोष भी है। घर में मौजूद vastu दोष के चलते व्यक्ति दवाइयों के बाद भी उस बीमारी से उभर नहीं पाता है। vastu के अनुसार घर में गलत जगह पर दवाइयाँ रखने से व्यक्ति हमेशा किसी न किसी बीमारी से घिरा रहता है, साथ ही वे बीमारी से उबर भी नहीं पाता है। vastu shastra के जानकारों का मानना है कि घर के वायव्य कोण यानी कि उत्तर और पश्चिम दिशा के कोण वाले दिशा में दवाइयाँ रखने से बचना चाहिए। इस दिशा में दवाइयाँ रखने से दवाइयाँ बहुत धीरे असर करती हैं। वहीं दक्षिण पूर्व या दक्षिण दिशा में दवाएं रखने से आप कभी स्वस्थ नहीं रह पाएंगे। किचन और ख़ासतौर से प्लेटफॉर्म पर दवाइयाँ रखना से व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई बीमारी लगी रहती है। vastu के जानकारों का मानना है कि घर में हमेशा ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में ही अपना दवाई का बॉक्स रखना चाहिए।
मान्यता है कि यहाँ फर्स्ट एड किट रखना भी अच्छा रहता है। यहाँ दवाइयाँ रखने से व्यक्ति हमेशा सेहतमंद रहता है और जल्दी ठीक भी हो जाता है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।